क्या दोस्तों आप भी dream11 में अपनी प्रोफाइल पिक्चर लगाना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि dream11 में अपनी प्रोफाइल पिक्चर कैसे लगाई जाती है? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप dream11 में अपनी प्रोफाइल पिक्चर कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों dream11 में अपनी प्रोफाइल पिक्चर लगाने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपना dream11 का एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारा dream11 का एप्लीकेशन ओपन कर दिया है। dream11 का एप्लीकेशन ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ आपको अपनी प्रोफाइल का एक लोगो दिखाई देगा, तो आपको सिंपल से इस लोगो के ऊपर क्लिक कर देना है। इस लोगो के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा और सबसे ऊपर आपका नाम होगा और उसके साइड में प्रोफाइल पिक्चर का लोगो होगा। तो आपको सिंपल से इधर नाम के ऊपर क्लिक कर देना है। इधर नाम के ऊपर क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने भी कुछ इस तरह का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। इस तरह का ऑप्शन ओपन होने के बाद अभी आपको क्या करना है, इधर आपको एक कैमरे का छोटा सा आइकॉन दिखाई देगा, तो आपको सिंपल से इधर कैमरे के आइकॉन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि हमने क्लिक कर दिया। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला वाला ऑप्शन होगा अपलोड फ्रॉम गैलरी और दूसरा वाला ऑप्शन होगा अपडेट facebook profile पिक्चर। तो आपको सिंपल से अपलोड फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक कर देना है। अपलोड फ्रॉम गैलरी के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो अभी आपको जो भी प्रोफाइल पिक्चर लगाना है अपना, उस प्रोफाइल पिक्चर को सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हम ये वाला प्रोफाइल पिक्चर लगाने वाले, तो इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद फिर से आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद आप इधर से क्रॉप कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी इस फोटो को हमने इतना क्रॉप कर दिया। क्रॉप करने के बाद ऊपर आपको डन का ऑप्शन मिलता है, तो सिंपल से डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपकी प्रोफाइल पिक्चर अपडेटिंग को लग जाएगी। ठीक है, अभी आप देख सकते हैं हमारी प्रोफाइल पिक्चर अपडेटिंग को लग गई है। तो दोस्तों अभी हमारी प्रोफाइल पिक्चर अपडेट हो चुकी है और हमारा लोगो लग चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप भी अपने dream11 में अपना photo लगा सकते हैं।